हेलो एविवन मैं हूँ बीनया और टैंगी किचन में आपका स्वागत है आज हम लेंटिल दई बल्ले बनाएंगे जिससे हमने मसूर की दाल का इस्तमाल किया है मसूर की दाल वेट लोस के लिए काफी फाइदा करक है लीवर, आख और पेट के प्रॉबलम के लिए भी दाल फाइदा करक रहती है कॉलेस्ट्रोर लेवल जो अप डाउन होता रहता है उसको दाल है वो रेगूलेशन करती है दाई भल्ला हम डीफ्राइ नहीं करेंगे पर दाई भल्ले को हम अपम पेन में कम तेल से बनाएंगे इसलिए काफी हेल्दी बन जाता है तो चली हम दाई भल्ला बनाना स्टार्ट करते है दाई भल्ला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप मसूर की दाल मसूर की दाल को मैंने साफ पानी में धो के फिर दो घंटे पानी में भीगो के फिल ली हुई है थोड़ा सा दै, दै को मैंने नमक और शक्कर डाल के फिल लिया हुआ है थोड़ी सी इमली की चटनी, थोड़ी सी सेव, थोड़ी सी हरे धने की चटनी, आधा चुटा चमच बेकिंग सोडा, दो चुटा चमच तेल, नमक हम लेंगे स्वाध अनुसार, थोड़ा सा ब्लेक पेपर पावडर, दो हरे मीच और एक चुटा टुकडा अदरक्का, बुणा हुआ जीरू और तेल हम लेंगे भल्ला सेखने के लिए तो चलिए हम भल्ला बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम मिक्सी के जार में भीगुई हुई मसूर की दाल डालेंगे और हरी मीच और अध्रक डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालके हम इसका पेस्ट बनाएंगे दल को मैंने पीस के बड़े बड़तर में निकल लिया है अब हम पेस्ट में स्वाध अनुसा नमक डालेंगे बेकिंग सोडा और देल डालके इससे अच्छी तरह से हिलाएंगे पेस्ट को हम अच्छी तरह से हिलाएंगे ताकि इसमें एरियेशन आए जिससे भला है वो काफी सॉफ्ट बनेंगे पेस्ट काफी फलफी बन गया है तो अब इससे हम अपम मेकर में सेखेंगे मैंने अपा मेकर को गैस के उपर रखा है और गैस ओन किया है गैस का फ्लेम मैंने स्लो किया है अब हम सारे सांचे में थोड़ा सा तेल डालके इसे ग्रीस करेंगे और चम्मत की सहायता से हम सांचे में बैटर को डालेंगे साने साचे में हम बैटर डालके तयार करेंगे अब हम इसे ढखके दो से तीन मिनट बाद हम चेक करेंगे दो मिनट हो गई है तो हम भल्ला चेक करेंगे हम पल्टा देंगे देखे भल्ला है वो सिक्के तयार है तो सारे भल्ले हम पल्टा देंगे और इसे दूसरी साइट से भी सिखने देंगे और दूसरी साइट भी हम थोड़ा सा तेल डालेंगे वापस हम इसे दो मिनट ढखके कुक करेंगे बल्ला को हम चेक करेंगे दूसरी साइट से भी बल्ला सिखके तयार है तो सारे बल्ले हम निकाल लेंगे और बचे हुए पेस्ट में से इसी प्रकार के भल्ले बना के तैयर करेंगे भल्ला को मैंने सीख के प्लेट में निकाल लिया है अब भल्ले को हम पानी में डालेंगे और 15 मिनिट इसे पानी में डूप के रखेंगे और 15 मिनिट बाद हम इसे पानी में से निकालेंगे अब हम भल्ले के उपड़ दै डालेंगे, अब हम इमली के चटनी डालेंगे, और हरी चटनी डालेंगे, थोड़ी सी लाल मीज पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, सिका हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी सेव स्प्रिंकल करेंगे, दैं भल्ला बन के तयर है, काफी स्पॉंच दैं भल्ला बन के तयर हुआ है, और बहुत ही कम तिल से बना के हमने इसे तयर किया है, तो आप इस रेसिपी को घर पे जरू ट्रै कीजिए, और मुझे कॉमेंट में फिडबेक दीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, अगर आपको में प्र बन वे जिर है कि दो आपको में पर चूपिन तो आपको में है, और मुझे करने भी प्राफ्वेस्था ग्राफ्वेस्ट्स एजलिए का जाइए कचिन उठने खर दाले है, तो, आपको तो, आपको दो, आ से चाइम, आपको में लगचे, कि यदंगी, दो,